भारत देश के पूर्वी छोर पर बंगाल की खाड़ी के किनारे बसा पुरी आस्था और पर्यटन का संगम है, जो odisha की राजधानी भुवनेश्वर से 60 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यहाँ के ऐसे चमत्कार हैं जो विज्ञान के सोच के परे हैं। बड़ी से बड़ी थ्योरीज यहाँ पे दम तोड़ देती हैं। jaganathpuri को देश के चार धाम में से एक माना जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान vishnu जब चारों धाम पर बसे तो सबसे पहले बद्रीनाथ पहुंचे, जहां उन्होंने स्नान किया। फिर इसके बाद जब वो गुजरात गए तो उन्होंने वहां पर अपने कपड़े बदले। आगे भगवान odisha के पुरी पहुंचते हैं, जहां उन्होंने खाना खाया और आखिर में भगवान vishnu तमिलनाडु के रामेश्वरम पहुंचे, जहां उन्होंने आराम किया। और माना जाता है पुरी में आज भी श्री krishna का दिल धड़कता है। इस मंदिर में कई ऐसे और रहस्य हैं जिसे जानकर कोई भी हैरान हो जाएगा। और इस रहस्य को जानने के लिए बने रहिए हमारे YouTube channel Biralofficial में। जगन्नाथ मंदिर को 12th century में गंगा डायनेस्टी के अनंतवर्मन द्वारा बनाया गया था। इस मंदिर में लॉर्ड जगन्नाथ, उनके बड़े भाई बालभद्र और उनकी बहन सुभद्रा की मूर्तियां स्थापित हैं। कई दूसरे मंदिरों में पत्थर या फिर मेटल की मूर्तियां देखी होंगी, लेकिन जगन्नाथ मंदिर में ये मूर्तियां लकड़ियों से बनी हैं। आखिर इन मूर्तियों को लकड़ियों से ही क्यों बनाया जाता है, आइए जानते हैं। एक जारा नाम के शिकारी ने शिकार करते वक्त गलती से तीर श्री krishna के पैर पर चला दिया, जिससे श्री krishna की मृत्यु हो गई। देह संस्कार के बाद शरीर 5 तत्व में समा गया, पर उनका हृदय अभी भी धड़क रहा था। कहते हैं उनका हृदय आज भी लॉर्ड जगन्नाथ की मूर्ति में धड़क रहा है। यह हार्ट एनर्जी ट्रांसमिट करता है, जिसकी वजह से मूर्तियां वुड से बनी होती हैं। परंपरा के मुताबिक इन सभी मूर्तियों को हर 12 वर्ष में बदला जाता है और दिल को निकाल कर नई मूर्ति में ट्रांसफर कर दिया जाता है। पर इसकी बदलने की प्रक्रिया भी और भी इंटरेस्टिंग है। इसको शिफ्ट करते वक्त मंदिर को बंद कर दिया जाता है, पूरे शहर की लाइट काट दी जाती है और जो मुख्य पंडित होते हैं उनको भी ऐसे जाने की अनुमति नहीं है। उनकी आंखों में पट्टी बांधकर और हाथों में ग्लव्स पहनाए जाते हैं, जिससे वो छू कर भी एहसास ना कर सकें। वह हृदय को निकाल कर नई मूर्ति में स्थापित करते हैं। जिन पुजारियों ने इस सेरेमनी को किया है वो बताते हैं उस ब्रह्म पदार्थ को हाथों पे लेने पे मानो कोई जीवित चीज हो, कुछ ऐसा जो खरगोश की तरह उछल रहा हो, लेकिन वो क्या है किसी को जानकारी नहीं। कहा जाता है कि जगन्नाथ मंदिर में दुनिया की सबसे बड़ी रसोई है। रसोई का रहस्य ये है कि यहाँ पे प्रसाद पकाने के लिए 7 बर्तन एक के ऊपर एक रखे जाते हैं। आश्चर्य की बात यह है कि इस दौरान सबसे ऊपर रखे बर्तन का प्रसाद सबसे पहले पकता है। चाहे लाखों भक्त आ जाएं, लेकिन प्रसाद कभी कम नहीं पड़ता और ना ही व्यर्थ जाता है। मंदिर के बंद होते ही प्रसाद भी खत्म हो जाता है। जगन्नाथ धाम समुद्र के किनारे स्थित है। इस मंदिर के अंदर जाने के लिए अनेक द्वार में से एक सिंह द्वार है।
जब तक सिंह द्वार में कदम अंदर नहीं जाता तब तक समुद्र की लहरों की आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन जैसे ही सिंह द्वार के अंदर कदम जाता है लहरों की आवाज़ गुम हो जाती है और वापस से पहला कदम बाहर निकालते ही समुद्र की लहरों की आवाज़ फिर आने लगती है। जगन्नाथ मंदिर करीब 4 लाख वर्ग फीट एरिया में है। किसी भी वस्तु या इंसान, पशु पक्षी की परछाई बनना तो विज्ञान का नियम है, लेकिन यहाँ मंदिर के शिखर की छाया हमेशा से अदृश्य ही रहती है। आमतौर पर दिन के समय हवा समुद्र की तरफ चलती है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ ये प्रक्रिया उल्टी है। मंदिर का झंडा हमेशा से हवा की दिशा के विपरीत ही लहरता है। हवा का रुख जिस दिशा में होता है, झंडा उसके विपरीत दिशा में लहरता है। ऐसे ही रहस्य जानकर साइंटिस्ट भी हैरान हैं और इनको अभी तक इसका कोई जवाब नहीं मिला है। इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।